Hello friends, welcome back to my channel Desi Khana Khazana. आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर पनीर, जो कि रेस्टोरेंट में किस स्टाइल में बनाया जाता है फ्रेंड्स, उसे आज हम घर में बना रहे फ्रेंड्स। आप इसी स्टाइल में आप लोग घर में बनाइए तो आपको रेस्टोरेंट जाने की बिल्कुल ही टेंशन नहीं होगी। आप लोग घर में भी बहुत ही टेस्टी आप लोग घर में बना सकते हैं। तो चलिए आपको मैं बताती हूँ कि मैं किस तरह से बनाई थी, आप लोग भी घर में बनाइए। यहाँ पे देखिए मैंने दो <clears throat> दो हरी मिर्च लिए हैं, एक बड़ा प्याज मैंने कट करके रखे हैं और लहसुन कुछ और अदरक का टुकड़ा और एक मीडियम साइज़ का टमाटर। यहाँ पे मैंने पनीर 200 ग्राम लिए हैं और यहाँ पे ग्रीन मटर हम लिए हैं। पनीर को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, एक पैन लेंगे। पैन पे जैसे गर्म हो चुका, हम यहाँ पे तेल दिए। तेल जैसे ही गर्म हो जाएँगे, हम लोग सबसे पहले पनीर को यहाँ पे फ्राई करेंगे। आ, कुछ लोग पनीर को बिना फ्राई किए बनाते फ्रेंड्स, बट इस तरह से आप यकीन मानिए एक बार इस तरह से बनाइए फ्रेंड्स, यकीन मानिए बहुत ही अच्छे टेस्टी होता है फ्रेंड्स। पनीर को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है फ्रेंड्स, हल्का सा आपको दो तीन मिनट के लिए फ्राई करना है, ठीक है। तो थोड़ा सा केयरफुली, क्योंकि पनीर जैसे ही हम लोग डालें देखिए फ्रेंड्स तेल बहुत ही छींटा पड़ रहा था, तो आप लोग थोड़ा केयरफुली होकर पनीर को तेल में ऐड कीजिएगा। तो दो तीन मिनट के लिए हम लोग इसे लो फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो मिनट हो चुकी थी और यहाँ पे पनीर थोड़ा सा फ्राई हो चुकी है। हम लोग इसे एक मिनट के लिए और, और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे और एक मिनट हो चुकी है फ्रेंड्स। अब हम लोग क्या करेंगे, सारा पनीर को निकाल लेंगे। अब आगे का टिप्स देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम क्या किए हैं कि हम आ, पानी गर्म करके आ, पहले से रख लिए हैं, ठीक है। तो जैसे ही आप लोग पनीर को यहाँ से निकालेंगे, सीधा आप लोग गर्म पानी जो है इस इसी में आप लोग को पनीर, सारा पनीर को वहाँ पे डाल देना है। इसलिए मैं बोलती हूँ कि मेरा वीडियो को आप लोग स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, ठीक है। देखिए जितना भी पनीर था हम लोग ये गर्म पानी में हम लोग सबको रख देंगे। गर्म पानी में रखने से क्या फ़ायदा होता है, जो तेल है ये भी हम लोग का जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाती है फ्रेंड्स, और जो पनीर है ना वो नरम रहती है। इसलिए गर्म पानी आप लोग करके पहले से रख लीजिएगा और पनीर जैसे ही फ्राई हो जाए आप लोग पानी, पानी में इसे डाल के रख दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे का प्रोसेस हम लोग करते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, उसी पैन पे आ, हम लोग यहाँ पे दो हरी मिर्च जो रखे थे इसे हम लोग ऐड करेंगे। देन इसमें हम लोग क्या करेंगे, तो जो लहसुन हम लोग छिल के रखे थे उसे ऐड कर दिए। देन अदरक का टुकड़ा ऐड किए और जो प्याज था जिसे हम लोग कट करके रखे थे, इसे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। इसे भी हम लोग तीन मिनट के लिए हम लोग इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसे फ्राई करना है क्योंकि हम हम लोग को इसे फ्राई करके इसका पेस्ट बना लेना है। तो इसीलिए हम लोग को इसमें तीन मिनट तक आप लोग इसे फ्राई कर लीजिए। जो टमाटर हमने एक लिए थे उसे भी हम यहाँ पे ऐड कर देंगे फ्रेंड्स, और इसे भी हम लोग अच्छे से मिला लेंगे। और टमाटर को आपको जल्दी पकाने के लिए आप लोग जैसे ही टमाटर इसमें ऐड करेंगे उसके बाद आप लोग नमक इसमें आपके स्वाद के अनुसार आप लोग नमक इसमें ऐड कर लीजिएगा। नमक ऐड करने करने के बाद क्या होता है फ्रेंड्स कि टमाटर जल्दी गल जाते हैं फ्रेंड्स, इसीलिए आप लोग इस टाइम पे नमक ऐड कर लीजिएगा। अब हम लोग इसे दो या तीन मिनट के लिए अच्छे से हम लोग इसे पका लेंगे। जैसे ही टमाटर अच्छे से गल गल जाएगा थोड़ा सा हल्का सा, उसके बाद हम लोग इसका पेस्ट बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दो तीन मिनट हो चुकी थी और यहाँ पे टमाटर अच्छे से गल चुका है और जो प्याज और जो लहसुन अदरक वो भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है फ्रेंड्स। अब हम लोग इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे, क्योंकि गर्मा गर्म आप इसे ग्राइंडिंग में, ग्राइंडर में पेस्ट मत कीजिएगा फ्रेंड्स, इससे पहले आप लोग ठंडा कर लीजिएगा। अब हम गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से पाँच मिनट के लिए हम इसे ठंडा करने के लिए रख दिए थे, अब ठंडा हो चुकी है। अब हम इसे एक जार में लेके इसे हम लोग अच्छे से फाइन पेस्ट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने पेस्ट कर, यहाँ पे पानी आप लोग बिल्कुल ऐड मत कीजिएगा, ये ऐसे ही पेस्ट हो जाएगा। आप लोग इस तरह से आप लोग पेस्ट बना लीजिए। अब एक पैन लिए, पैन में तेल गर्म हो चुकी थी। अब यहाँ पे हमने जीरा ऐड किए। जीरा ऐड करने के बाद हम लोग यहाँ पे मसाला ऐड करेंगे। देखिए यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर ले रही हूँ। हल्दी पाउडर के बाद यहाँ पे मैंने काश्मीरी रेड मिर्च का पाउडर जो हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं और थोड़ा सा कश्मीरी रेड मिर्च का पाउडर मैं ऐड की। इसे ऐड करने के बाद आप लोग तेल में इसे अच्छे से मिला लीजिए। ये जैसे ही तुरंत ही आपको जो पेस्ट आप लोग रेडी करके रखे थे इसे आप लोग ऐड कर देना है, ठीक है। क्योंकि जितना देर तक मसाला भूनेंगे मसाला जल जाएगा, इसलिए आप लोग जैसे ही मसाला देंगे उसके बाद ही आप लोग को पेस्ट ऐड कर देना। ऐड करने के बाद आप लोग इसे अच्छे से मिला लीजिएगा। इसे मसाला के साथ अच्छे से मिला लीजिए। जैसे ही मसाला के साथ इसे भी आप लोग कम से कम तीन चार मिनट के लिए लो फ्लेम में इसे अच्छे से पका लीजिएगा, ठीक है। ये जैसे ही अच्छे से पक जाएगा इसके बाद हम लोग आगे का प्रोसेस हम लोग करेंगे। इसे भी हम लोग दो तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में हम लोग गैस में छोड़ देंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट के बाद हमने यहाँ पे चेक किया। फिर यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग जीरा जीरा पाउडर और यहाँ पे देखिए मैं शाही पनीर मसाला मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। आप लोग को रेस्टोरेंट स्टाइल में खाना है तो आप लोग इस तरह से मसाला, सही पनीर मसाला जो आता है मार्केट में, उसे भी आप लोग यहाँ पे ऐड कर देंगे।
ऐड करने के बाद इसे हम लोग फिर से एक दो मिनट के लिए हम लोग इसे अच्छे से पका लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा टोटल चार मिनट के लिए यहाँ पे मसाला को मैं अच्छे से पका ली फ्रेंड्स। अब ये पूरी तरह से मसाला हो चुकी है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे जो हम लोग छील के रखे थे ग्रीन मटर, उसे हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे। तो देखिए इस तरह से मसाला पूरी तरह से हो चुकी है फ्रेंड्स। अब हम लोग इसमें ग्रीन मटर ऐड कर देंगे। ऐड करके इसे भी हम लोग अच्छे से मसाला में मिला लेंगे। एक दो मिनट के लिए हम लोग इसे भी मसाला के साथ छोड़ देंगे, थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। फिर ये जैसे ही एक दो मिनट हो जाएगी फ्रेंड्स, इसे यहाँ पे हम लोग एक कटोरा पानी ऐड करेंगे। पानी इसलिए ऐड करेंगे फ्रेंड्स क्योंकि जो पनीर है फ्रेंड्स थोड़ा सा ग्रेवी रहने से खाने में बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स, ठीक है। इसलिए हम लोग यहाँ पे ज़्यादा नहीं, आधा कटोरा पानी छोटा कटोरा में आप लोग यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। आप लोग को ग्रेवी जितना रखना है उस हिसाब से पानी आप लोग ऐड कीजिएगा। जैसे ही इसमें एक उबल आ जाएगी फ्रेंड्स, देखिए एक दो मिनट के लिए हमने इसे गैस में लो फ्लेम के लिए छोड़ चुकी, छोड़ दिए थे। अब देखिए इसमें उबल आ चुकी है। अब इसमें जो पनीर हमने पानी में रखे थे गर्म पानी में, उसे छान के हम लोग यहाँ पे पनीर को ऐड कर देंगे। अब इसे भी हम लोग एक दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे मीडियम फ्लेम में, ठीक है। अब एक दो मिनट के लिए हमें भी इसे छोड़ देंगे गैस पे। अब एक दो मिनट के बाद हमारा पनीर बिल्कुल ही बन के तैयार है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मटर पनीर बिल्कुल बनके तैयार है फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से आप लोग घर में ज़रूर बनाइएगा। जो भी मेरे चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली अपने फ्रेंड्स के साथ फ्रेंड्स। और जो साइड में बेल आइकन है उसमें ऑल नोटिफिकेशन जो आती है उसे आप लोग प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। आप लोग को जो भी रेसिपी चाहिए आप लोग मुझे इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हैं और यहाँ पे भी कमेंट में बताइए, ताकि मैं वही रेसिपी आप लोग के पास पहुँचा सकूँ, आप लोग को बता सकूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप भी इसी तरह से घर में ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। Thank you, bye bye.